हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ किंजल और आपका स्वागत है मेरे चैनल थोड़ी सी पेट पूजा में आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ग्रीन चटनी यानी हरे धन्य की चटनी जिसे आप पराठे के साथ सैंडवेच के साथ पूरी के साथ चावल के साथ दही वड़े समोसे जिसके साथ भिखाएंगे मजा आ जाएगा तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की जरुरत पड़ेगी मैंने यहाँ एक कप धनिया लिया है जिसे मैंने चार से पांच बार अच्छे तरह वाश कर लिया है एक टमाटर लिया है चार-पाच हरी मिर्च आधा नेबू आधा टीस्पून जीरा नमक स्वादा नूसार वनफोर टीस्पून हींग चटनी बनाने के लिए ग्रैंडिंग जाड ले लेंगे और सभी चीजे उसमें डाल देंगे तो यहां मैं पहले धनिया डाल रही हूं टमाटर के चार टुकडे करके डाल रही हूं फिर यह हरी मिर्च डाल दें जीरा डाल दें नमक और हींग डाल दें लास्ट मिस में नीबू में आड़ कर रही हूं अगर आप लहसन खाते हैं तो यहां लहसन भी आड़ कर सकते हैं अब जार का धकन बंद करके मिक्सी में पीस लेंगे अगर आप टमाटर यूज नहीं करना चाहते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं एक दम स्मूध पेस्ट बना लेंगे हमारी चटनी बनकर एकदम रेडी है अब इसी एक बोल में निकाल लेंगे अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस वीडियो आप तक बहुंचे सबसे पहले